हेलो बच्चों, welcome to genius academy. देखिए, आज की वीडियो बहुत ही ख़ास है और ये बहुत सारे बच्चों के लिए सहारा बनने का काम करेगी। मैं अपना काम वीडियो बना करके कर दे रहा हूँ, आपको अपना काम इस वीडियो को शेयर करके करना है। तो वीडियो को पूरा देखिए, हो सकता है आपके लिए उपयोगी हो या हो सकता है आपके जानने वालों के लिए उपयोगी हो। आपको शेयर करना है, वीडियो को पूरा देखना है ताकि सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे से आपको समझ में आ सके। देखिए, हम सब जानते हैं कि हमारे चारों तरफ का माहौल इतना भयानक हो चुका है कि हमारे घर में अगर है तो ठीक, नहीं तो कम से कम मोहल्ले में तो ऐसी स्थिति आपने देखी होगी कि कोविड की वजह से लोगों की जानें चली गई हैं। ऐसे बहुत सारे घर हैं, मे भी हो सकता है आपके यहाँ ऐसी चीज़ें हो गई हों, ऐसी घटनाएं घट गई हों या आपके आसपास पड़ोस में घटी होंगी, निसंदेह आपने ये सारी चीज़ें देखी होंगी। इतनी स्थिति ख़राब हो चुकी है कोविड की वजह से कि बहुत सारे लोगों ने अपनी जानें गंवाई हैं। तो हमारी जो राज्य सरकार है छत्तीसगढ़ की, उन्होंने एक बहुत अच्छा डिसीजन लिया है और एक बहुत अच्छा योजना उन्होंने चालू किया है। इस योजना का नाम महतारी दुलार योजना है। जी हाँ, फिर से एक बार सुन लीजिए, इस योजना का नाम महतारी दुलार योजना है। और इस योजना के अंतर्गत ये बेनिफिट दिया जा रहा है बच्चों को कि जिन जिन बच्चों के घर में पेरेंट्स की मृत्यु कोविड की वजह से हो गई है, चाहे माता-पिता दोनों मृत हो गए हैं, दोनों की मृत्यु हो गई है, या दोनों में से कोई एक जो कमाने वाला था फैमिली में उसकी मृत्यु हो गई है, चाहे पिता की मृत्यु हो गई हो चाहे माता की मृत्यु हो गई हो कोविड की वजह से, तो ऐसे बच्चों के लिए अभी जो छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट है उन्होंने ये फैसला लिया है कि इस योजना के अंतर्गत जितने भी अभी नए इंग्लिश मीडियम स्कूल खोले जा रहे हैं, आपके जो Swami Atmanand English medium school हैं, लगभग 171 स्कूल इस वर्ष 2021-22 के सेशन में खोले जा रहे हैं गवर्नमेंट की तरफ से, जो कि सीबीएसई एफिलिएटेड स्कूल होंगे, इंग्लिश मीडियम स्कूल होंगे और बहुत अच्छे से उसकी तैयारी चल रही है, ज़ोरों शोर से काम चल रहा है। उस स्कूल में ऐसे बच्चों की जिनके माता-पिता की कोविड की वजह से मृत्यु हो गई है, निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान रखा गया है और ऐसे बच्चों की पूरी शिक्षाएं फ्री ऑफ कॉस्ट करवाई जाएंगी, चाहे वो क्लास वन से पढ़े, चाहे वो बीच में क्लास ट्वेल्थ के बीच में, वन और ट्वेल्थ के बीच में किसी भी क्लास में आकर के वो एंट्री ले सकते हैं और आगे जितनी भी पढ़ाई उनकी होगी फ्री ऑफ कॉस्ट होंगी। और इवन बारहवीं के बाद भी जो हायर एजुकेशन के लिए वो जाएंगे उसके लिए भी गवर्नमेंट कुछ ना कुछ सहायता उन बच्चों की करेगी। न सिर्फ फ्री ऑफ कॉस्ट शिक्षा उनको प्रदान किया जाना है, बल्कि हर महीने उनको स्टाइफन भी मिलना है। जी हाँ, पहली से लेके आठवीं तक के बच्चों को लगभग पाँच सौ रुपये की राशि प्रदान की जाएगी, हर महीने स्टाइफन दिया जाएगा, जिसको आप छात्रवृत्ति के नाम से जानते हैं। और नौवीं से लेके बारहवीं तक के बच्चों को एक हज़ार रुपये प्रति महीने स्टाइफन दिया जाएगा। तो आइए देखते हैं इस न्यूज़ में क्या है। हो सकता है आपके लिए ये न्यूज़ काम की ना हो, लेकिन आप अगर किसी ऐसे बच्चे को जानते हैं जिसको इसकी ज़रूरत है तो आप उसके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकते हैं, ये वीडियो उसके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकता है। तो इस वीडियो को आपको सिर्फ उनको शेयर कर देना है। देखो, मैं बना के अपना काम कर दे रहा हूँ समाज के हित में, आप इस वीडियो को शेयर करके अपना काम कर दीजिए समाज के हित में। आपके लिए उपयोगी नहीं है, लेकिन हो सकता है आपके किसी जानकार के लिए उपयोगी हो जिसके साथ ये घटना घटी हो। तो समाज के हित में आइए काम करते हैं, इस वीडियो को शेयर करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। तो देखते हैं इस योजना में क्या है, ध्यान से देखिए। यहाँ पे कोरोना महामारी में माता पिता को गंवा चुके बच्चों को छत्तीसगढ़ सरकार की महतारी दुलार योजना से बड़ी मदद मिलने की संभावना है। राज्य सरकार ने इस योजना के संबंध में अधिसूचना जारी कर दी है। पहली से लेकर आठवीं तक के बच्चों को हर महीने पाँच सौ रुपये, नौवीं से लेकर बारहवीं तक के बच्चे को एक हज़ार रुपये दिया जाएगा। ठीक है, ये बिल्कुल पूरी पढ़ाई निःशुल्क होगी। मैंने आपको जैसे बता दिया। इसमें कौन कौन से बच्चे पात्र होंगे आप इसको पॉज करके पढ़ सकते हैं। मैं सिर्फ मोटी मोटी बात कर देता हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना बन सके। देखिए, इसमें कौन से बच्चे पात्र हैं, तो याद रखिए जिनके माता पिता दोनों या कोई एक, चाहे पिता चाहे माता, मृत्यु उनकी कोविड की वजह से हो, तो ऐसे बच्चे पात्र हैं। निःशुल्क उनकी पढ़ाई होगी पूरी बारहवीं तक और इवन आगे भी, और उनको छात्रवृत्ति भी मिलेगी। पहले से लेकर आठवीं तक पाँच सौ रुपये, नौवीं से बारहवीं तक एक हज़ार रुपये प्रति महीने उनको छात्रवृत्ति भी मिलेगी। तो ऐसे बच्चों के लिए ये जो है योजना बनाई गई है गवर्नमेंट की तरफ से। और इसमें कोचिंग की व्यवस्थाएं भी दी जाएंगी बच्चों को आगे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए, आ, किसी भी तरह के एग्ज़ाम के लिए स्कूल की शिक्षाएं तो निःशुल्क होंगी, साथ में कोचिंग की व्यवस्थाएं भी उनके लिए कराई जाएंगी। और पूरे राज्य में देखिए ये व्यवस्था लागू होगी, ये योजना जो है वो लागू होगी। मैंने आपको ये बता दिया। अब बच्चे कहाँ पर अप्लाई करेंगे, जो ज़रूरतमंद बच्चे हैं उनको कहाँ अप्लाई करना है, तो ध्यान से समझिएगा। लास्ट कॉलम यहाँ पे आप देखिए, इसमें ये लास्ट कॉलम आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसमें आप कहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं बच्चे, ये ध्यान से समझ लीजिए। आपके नज़दीकी जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय, आप सब जानते होंगे, आपके जहाँ आप जिस एरिया में भी रहते हैं, आपका जिला जहाँ भी होगा, हर जिला में एक जिला शिक्षा अधिकारी का कार्यालय होता है। वहाँ पर जा कर के आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। चाहे आपके कोई गार्जियन है, अभिभावक हैं, वो जाके अप्लाई करें, चाहे बच्चा खुद जाके अप्लाई कर सकता है। और जिला शिक्षा अधिकारी के पास डायरेक्ट आप आवेदन दे सकते हैं, डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। वो क्या करेंगे, कलेक्टर को सूचित करेंगे और कलेक्टर इस पर आखिरी निर्णय लेंगे। कलेक्टर के परमिशन से आपको एडमिशन मिल जाएगा। ठीक है, आपके पास टीम आएगी चेक करने के लिए कि आप वाकई आप योग्य हैं, पात्र हैं, निःशुल्क शिक्षा प्राप्त करने के लिए आप इस कैटेगरी में आते हैं महतारी दुलार योजना के। तो जिला शिक्षा अधिकारी की तरफ से एक समिति बनाई जाएगी जिसमें स्वास्थ्य एवं कल्याण के स्वास्थ्य एवं कल्याण विभाग के अधिकारी होंगे और खुद जिला शिक्षा अधिकारी के ही अं-, अंडर में ये सारी चीज़ें होंगी, तो वो चेक करने के लिए आएंगे। समिति आपको चेक करेगी, जांचेगी कि हाँ वाकई में आप पात्र हैं कि नहीं। उसके बाद वो अपना रिपोर्ट कलेक्टर को पुटअप करेंगे। कलेक्टर ने जैसे ही साइन किया, आपको अनुमति प्रदान की, आपका एडमिशन हो गया, निःशुल्क शिक्षा आपको मिलेगी बारहवीं तक और आगे हायर के लिए भी मिलेगी, हायर एजुकेशन के लिए। तो ये वीडियो बहुत काम की है। इंग्लिश मीडियम स्कूल में इसको लागू किया जा रहा है, निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान बनाया जा रहा है। तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिए, ज़रूरतमंद तक पहुंचाइए, ताकि सबको इस योजना का पता चल सके और वो इससे ज़्यादा से ज़्यादा लाभ ले सकें। मेरे जितने यूट्यूबर भाई बहन हैं उनसे भी मैं ये निवेदन करता हूँ कि आप लोग भी इस टॉपिक पर वीडियो बनाइए और आपके साथ जितनी ऑडियंस इंगेज है उनको बताइए, ताकि वो लोग ज़रूरतमंदों तक इन वीडियोस को पहुंचा सकें और सब लोग इसका लाभ उठा सकें। वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।